नमेशिवाय, ओम नमेशिवाय, दोस्तों आप सभी का आपकी अपने चैनल में बहुत स्वागत है आपको जाने और अंजाने में चाहे कुछ भी हो, कितना भी बुरा दोर क्यों न हो आपको ये दो बाते हमेशा याद रखने चाहिए ये बाते आपकी राशी से बहुत हद तक, कहीं हद तक आप अपनी बड़ी से बड़ी परिशानियों से बाहर आ सकते हैं और इन दो बातों की वज़़े से शायद अपनी जीवन में एक आप बहुत बड़ा बदलाव भी कर सकते हैं कई बार आत्मिश्वास जो है बहुत कमजोर हो जाता है और इस वज़े से हमें कहीं सारी परिशानिया भी जहलना पड़ती है लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ दो बाते बताने वाला हूँ जिन बातों का प्रभाव आपके पूरे इस जीवन काल पे पढ़ने वाला है और इन बातों के प्रभाव से आप जिन हालातों में वर्तमान में गुजर रहें उन हालातों से भी बहुत कम समय में बहार निकल आएंगे वो कौन सी बाते हैं इन बातों को मैं बताओं उससे पहले एक निवेदन है कि चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से आप नहीं जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े कमेंट्स में भोले नाथ का कोई एक नाम लिखे और अगर अपने कुंडली का विशलेशन आप हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नमबर चली रहे आप अब आपको पर अपोइट में लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस शूल के लाग हुए दोस्तों और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर बताना है वीडियो कैसा लगा सबसे पहली बात है कि जब भी बूरे हालात हो कितने भी बूरे हालात हो आपको मंतर जब को नहीं छोड़ना है अब यहां से इस बात को बहुत बारीकी से समझ ले कि कैसे मंतर जब करना है जब भी बूरे हालात होते हैं तब दिमाग, मन, सब यथित हो जाते हैं सब चीजे हमारी बहुत नकारत्म को नेगेटिव हो जाती है लेकिन मंत्र जप में वो शक्ति है मंत्र जप में कौन-कौन से मंत्र जप है ये समझ लो, सबसे पहला मंत्र अपना गुरु मंत्र नहीं है, तो ओमनमेशिवाई नहीं है, वो भी नहीं तो सबसे बड़ा मंत्र होता है हनमान चालीसा, इसका जब करें आप हन्मान चले सा दो चार पाँच दस बार जितनी बार आप पढ़ पाए दिन में पढ़ें दोस्तों मैं आप से वादा करना हूँ कि संद्मान जी हन्मान जी महाराज जीती जाकती सत्ता है और कितने भी बूरी हाला थो उनसे आप बाहर निकलेंगो और दूसरा कि जी वाले दो वक्त जरूर जाए ओमन में शिवाएगा